Hello everyone, this is 100Daychallenge for 100 Tricks and today is day number 78। तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ from coordination compound chapter. Okay, तो इसके IUPAC name रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत सारे हर बार पूछे जाते हैं, तो 20 सेकेंड्स में आप कैसे उसके आंसर्स दे सकते हो मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। ओके, ऐसे क्वेश्चंस कुछ आते हैं, ठीक है, और इसके आपको नेमिंग के लिए बहुत सारे मेथड्स हैं, बहुत सारे रूल्स हैं कि पहले आप कैटायन लीजिए, उसका नाम रखिए, फिर उसके बाद एनायन का नेमिंग होना चाहिए, फिर लिगेंड कौन से टाइप का है, देन ऑक्सीडेशन नंबर आपको निकालना पड़ता है, एंड देन उसके बाद अरेंजमेंट्स होती हैं। तो इतने टाइम हमारे पास नहीं रहते कॉम्पिटिटिव exams में, क्योंकि आप बहुत लिमिटेड टाइम मिलता है, तो उसके हिसाब से आप क्या कर, कर सकते हो यहाँ पे मैं वो चीज़ आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पे एक पहला क्वेश्चन हम लोग उठा लेते हैं, कैसे चीज़ें आपको सॉल्व करनी है। देखिए, the first one is the IUPAC name of coordination compound, that is K3FeCN6. Okay, इसका कोऑर्डिनेशन नंबर आपको पूरा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड दे दिया गया है, इसका आपको IUPAC name बताना है। जब ऐसा कुछ कंपाउंड हो तो कुछ रूल्स हैं, ये प्लीज़ ध्यान सुन, सुन लीजिएगा ध्यान से, ये मैं मेरे Tricks के तरीके से बता रहा हूँ। जब आपको ऐसा कंपाउंड दिया रहे जहाँ पे मेटल आयन जो है that is always an anionic form, ठीक है, ध्यान से देखिए यहाँ पे जो पॉजिटिव है वो क्या है हमारा potassium, potassium is in positive form, और आप अगर जाते हो इस तरफ आएगा तो ये नेगेटिव चार्ज आएगा, तो आपका जो मेटल आयन है that is in form of negative. Simply सी बात है, क्रॉस मल्टीप्लाई आपको आता होगा, ये चीज़ तो समझ सकते हो। तो यहाँ पे जो मेटल आयन आपका है that is in anionic form. जब ऐसा रहता है, जब मेटल आयन आपका एनायनिक फॉर्म में रहे तो सफिक्स आपको लगाना है ए टी ई, ठीक है, मेटल आयन के पीछे सफिक्स क्या लगाना है आपको ए टी ई। क्वेश्चन सब देखते हैं। ये आपका कंपाउंड दिया गया था, यहाँ पे एफ ई दिया है, इसको हम फेर-, फेरस बोलते हैं, पीछे क्या लगाना है आपको ए टी ई, तो क्या बन जाएगा फेरेट। ऐसे ऑप्शंस आपको ढूंढने हैं। ये दो ऑप्शन तो गलत हो जाएंगे क्योंकि इनके पीछे आयरन लगा हुआ है। बचते हमारे पास क्या दो ऑप्शन जिसके पीछे आपको ए टी ई दिखेगा। ओके, नेक्स्ट स्टेप आपका क्या रहेगा, बस आप ऑक्सीडेशन नंबर फाइंड कर लीजिए। ऑक्सीडेशन नंबर फाइंड करने के लिए यहाँ पे देखिए के थ्री के लिए प्लस वन रख दिया मैंने, एफ ई का हम फाइंड कर रहे हैं ऑक्सीडेशन नंबर, सी एन का माइनस वन होता है फोर सिक्स, अगर आप कैलकुलेट करते हो इसको तो आपको क्या निकलेगा प्लस थ्री। तो यहाँ पे देखिए प्लस थ्री किसको दिया गया है, तो ये आपका करेक्ट आंसर बन जाता है। सिंपली हमने कुछ नहीं किया, हमने क्या देखा, सिर्फ क्रॉस मल्टीप्लाई किया। अगर आपका नेगेटिव फॉर्म में आ रहा है मेटल आयन, एनायनिक फॉर्म में आ रहा है, तो वहाँ पे सिंपली आपको ए टी लगा देना है। अब यही क्वेश्चन हम लोग थोड़ा सा अलग तरीके से ट्राई करते हैं जहाँ पे ये चीज़ कंडीशन ना हो। ध्यान से देखिए, ये हमारे पास एक दिया गया है question, that is IUPAC name of P T N H three B R N O two C L and C L is. तो यहाँ पे आपको देखिए, यहाँ पे कुछ पॉजिटिव एंड नेगेटिव की अगर मैं बात करूँ कैटायन एनायन की, तो यहाँ पे क्या होगा, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको। जब आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पे जो पीटी है आपका वो किसके फॉर्म में निकलता है, कैटायनिक फॉर्म में निकलता है। यहाँ पे कैटायनिक फॉर्म में मिल रहा है आपको, और यहाँ पे मेटल आयन आपको क्या मिल रहा था, एनायनिक फॉर्म में मिल रहा था। That is the difference, ठीक है। तो यहाँ दोनों कंडीशन में बता रहा हूँ, अगर आपको पॉजिटिव फॉर्म में मिलता है, कैटायनिक फॉर्म में मेटल आयन मिल रहा है, तो क्या करना है, नोटिस कीजिए ध्यान से। मेटल आयन जो है कैटायन फॉर्म में होगा, there should be no change in its name, मतलब नाम में आपको ए टी ई और कुछ भी ऐड नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्वेश्चन देख लेते हैं। तो platinum, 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 that is the correct answer. सब में वही ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पे कुछ भी आपको एडिशन नहीं करना है। जब ये पहला स्टेप हो गया हमारा, नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप जो हम सीख के आए थे, ऑक्सीडेशन नंबर आपको फाइंड करना है। यहाँ पे ऑक्सीडेशन नंबर आप फाइंड करते हो तो प्लस फोर निकलता है। यहाँ पे चारों में प्लस फोर दे दिया गया है, फिर भी आपको करेक्ट आंसर नहीं मिल रहा है। थर्ड स्टेप क्या करना है आपको, लिगेंड्स की अरेंजमेंट देखनी है, that should be in alphabetical order. Okay, तो यहाँ पे देखिए लिगेंड्स कौन कौन से दिए गए हमारे पास। पहले है अमाइन, ब्रोमीन है, क्लोरीन है एंड नाइट्रो। तो चार लिगेंड्स आपके पास हैं। देखते हैं ए, सी, देन उसके बाद बी आता है एंड देन उसके बाद एन आता है, तो ये तो गलत हो गया। नेक्स्ट की बात करूँ तो A B and then N और फिर सी है, तो ये भी गलत हो गया। नेक्स्ट ऑप्शन की मैं बात करता हूँ तो A B C and N, that is the correct answer, simple. Okay, तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर मिल गया, third option is the correct answer. यहाँ पे भी आप देखोगे तो यहाँ पे अरेंजमेंट जो है वो गलत है। तो ये है, हमेशा याद रखिए, फर्स्ट इज देखना है आपको नेम में चेंज हो रहा है कि नहीं। अगर वो पॉजिटिव फॉर्म में निकल रहा है आपका मेटल आयन तो नो चेंज, अगर नेगेटिव फॉर्म में निकल रहा है तो पीछे ए डी ई लगा दीजिएगा। नेक्स्ट ऑक्सीडेशन नंबर फाइंड कर लीजिए और लास्ट इज अरेंजमेंट देख लीजिए लिगेंड का, अगर तीन चार लिगेंड दिए गए हैं तो। That was all about this video. ये क्वेश्चन मैं आपके लिए दे रहा हूँ, this is a test question for you all. ये होमवर्क क्वेश्चन है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए मेरे ट्रिक, ये आपने सीख लिया अगर ट्रिक, उसको यहाँ पे वैल्यू करते हुए आंसर बताइए मुझे, कमेंट सेक्शन में बताइएगा इसका आंसर क्या आता है, मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा।
हमारा एकलव्य सीरीज़ चल रहा है जिसके बारे में मैं इन्फॉर्म कर चुका हूँ। दो वीडियोस मैंने बना दिए हैं। That is a live session जो होता है हमारा NEET and J double E point of view मैं क्लास ले रहा हूँ मंडे, वेडनेसडे एंड फ्राइडे, ठीक है। टाइमिंग जो रहेगा that will be at seven P M. याद रखिए, ध्यान से याद कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। ये है डेट और इतने चैप्टर्स मैं कंप्लीट कराऊंगा। दो चैप्टर हमारे हो चुके हैं, चैनल पे वीडियो अवेलेबल है, आप देख सकते हो। जियोसिन केमिकल बॉन्डिंग में करा चुका हूँ। कल थर्ड जुलाई है, बायोमोलिक्यूल्स सेवन पी एम ज्वाइन हो जाइएगा। सेवन पी एम पे लाइव सेशन हमारा चालू हो जाएगा, that is Eklavya series live session. पूरा वीडियो में NEET and J double E point of from basic to advance में आपको लेके जाऊंगा, ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। आप हमें Get a Reaction नाम से Telegram पर भी फॉलो कर सकते हो। हैंड रिटन Notes और डेली क्वेश्चन बहुत कुछ मैं वहाँ अपडेट करता रहता हूँ। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली ज्वाइन हो सकते हो। Thank you.